Hello everyone, student UGC NET के द्वारा UGC NET का जो syllabus है उसको बदले जाने की बात की जा रही है। तो इसमें जो Big Update है कि इसको मंजूरी तो मिल गई है कि UGC NET का जो syllabus अभी तक फॉलो किया जा रहा था उसको चेंज कर दिया जाएगा। तो अब ये सोचना है कि इसमें क्या बहुत ज़्यादा अपडेट्स आएंगे। आप में से बहुत स्टूडेंट मेरे से पूछ रहे हो कि मैम आप बताइए कि syllabus में क्या-क्या चेंजेस हो सकते हैं। अब देखो, इसको मंजूरी तो मिल गई है, syllabus change होना है, तीन दिसंबर को इसकी बैठक हो रही है, लेकिन syllabus को कितना भी चेंज किया जाए, मैं हमेशा कहती हूँ कि जो बेसिक कंटेंट है वो नहीं चेंज होगा। जैसे आप माइक्रो पढ़ते हो, मैक्रो पढ़ते हो, इंटरनेशनल, UGC NET का जो पुराना syllabus है उसको मैं आठ भागों में बांटूँ, मैं इसको एट पेपर्स में बांट करके पढ़ाती हूँ। माइक्रो का पेपर अलग है, मैक्रो है, then आपका पब्लिक फाइनेंस, इंटरनेशनल इकोनॉमिक्स है, इंडियन इकोनॉमिक्स आप पढ़ते हो, इकोनोमेट्रिक्स को भी मैं अलग से कराती हूँ, इकोनोमेट्रिक्स का पेपर है, साथ ही साथ पर्यावरण से संबंधित है और सांख्यिकी है। तो बेसिकली हम एट पेपर्स में इसको बांटते हैं, विकास कार्य शास्त्र भी है। तो जो भी चेंजेस होंगे वो इन्हीं पेपर में होंगे, लेकिन इकोनॉमिक्स का कोई नया कंटेंट तो नहीं लिखा जाएगा, ना ही इकोनॉमिक्स की कोई नई थियरी आएगी, है ना। जो थियरी आप पढ़ते हो, जो कंटेंट आप पढ़ रहे हो, जो माइक्रो इकोनॉमिक्स अभी तक आपने पढ़ा है, उन्हीं में फेरबदल किया जाएगा। हो सकता है ऐसे जो अपडेट्स आ रहे हैं कि करंट अफेयर्स ऑफ इकोनॉमी इसको इंक्लूड किया जा सकता है, जो समसामयिक, समसामयिकी से जुड़े हुए जो भी कंटेंट हैं, जो भी टॉपिक्स हैं, जैसे वर्तमान अर्थव्यवस्था में क्या चल रहा है। अगर आप तुलना करो तो मैं तो स्टूडेंट सारे स्टेट के पीजीटीज़ को पढ़ाती हूँ, तो खासकर मध्य प्रदेश का हो गया या फिर राजस्थान का हो गया, इन सभी के पीजीटीज़ में आपको आ, कुछ समसामयिकी भी शामिल होती है जिनको हमें पढ़ाना होता है। तो हो सकता है कि UGC NET में भी इनको अलग से मेंशन किया जाए। क्वेश्चन तो आते हैं, आप अगर मेंशन करें या ना करें, इससे संबंधित सवाल तो आते हैं। तो एक तो अपडेट मैंने ये बताया कि हो सकता है कि इसको अलग से दिया जाए, आद्यतन आंकड़े कर करके इसको हम इसमें शामिल कर सकते हैं, लेकिन जो आठ पेपर्स हैं उन आठ पेपर्स में ज़्यादा फेरबदल नहीं किया जाएगा। एक दो चीज़ जिसमें फेरबदल करने की ज़रूरत है, जब चेंजेस आ रहे हैं, ज़रूरत क्या है कि जो नेट का syllabus पब्लिश किया हुआ है उसमें कुछ टॉपिक्स मेंशन नहीं किए हैं। अगर आप सांख्यिकी का पेपर देखो, इकोनोमेट्रिक्स का पेपर देखो, तो जो मॉडल्स हैं, डिक्की फुलर मॉडल हो गया, है ना, चेनरी का मॉडल हो गया, ये सारे मेंशन नहीं किए हुए हैं, लेकिन सवाल आते हैं। तो मेरे अनुसार ये चेंजेस होने ज़रूरी हैं, जिससे आप सवाल पूछते हैं वो मेंशन किया जाना ज़रूरी है। जो कि आप जो पुराना सिलेबस देखोगे इसमें स्पेसिफिकली कुछ भी नहीं कहा हुआ है कि कितने सारे मॉडल्स पढ़ने हैं। जो बेसिक मॉडल है, खासकर डेवलपमेंट इकोनॉमिक्स में जो बेसिक मॉडल्स हैं उनकी बात की गई है। लेकिन जब क्वेश्चंस आते हैं तो जो बहुत सारे ऐसे मॉडल्स हैं, जैसे टोडारो का मॉडल कहीं मेंशन नहीं किया हुआ है पुराने वाले में, लेकिन उससे सवाल आते हैं, है ना। टोडारो के मॉडल से आ जाता है, चेनरी के मॉडल से आ जाता है। तो मुझे ऐसा लगता है कि अभी जो चेंजेस आ रहे हैं वो इनसे रिलेटेड चेंजेस होंगे कि जो मॉडल्स एग्जाम में पूछे जाते हैं उनको सिलेबस में इंक्लूड किया जाए। इसी के साथ साथ इकोनोमेट्रिक्स के सिलेबस में भी चेंज होने की ज़रूरत है। चेंज मतलब इसमें कुछ एक्स्ट्रा जोड़ने की ज़रूरत नहीं है, जो सिलेबस है काफ़ी है, क्योंकि ugc NET का सिलेबस बहुत बड़ा है, ऑलरेडी बहुत बड़ा है। लेकिन इकोनोमेट्रिक्स में भी जो सवाल पूछे जाते हैं वो कुछ ऐसे सवाल होते हैं, कुछ ऐसे चैप्टर्स होते हैं जो मेंशन नहीं किए हुए हैं। आप सभी इस बात से सहमत होंगे कि जो चैप्टर्स, क्योंकि आप तैयारी करते हैं ugc NET की, बहुत मेहनत से करते हो, और तैयारी करने का हमारा पहला पड़ाव क्या होता है, हम किसी भी सिलेबस को फॉलो करते हैं, उस सिलेबस को पूरा करने की कोशिश करते हैं। सिलेबस को पूरा करने के बाद जब आप एग्ज़ाम देने जाते हो तो क्वेश्चन आपको ऐसा फील होता है कि आउट ऑफ सिलेबस है। तो इन चीज़ों को इंक्लूड किया जाए, आ, किया जाना चाहिए एंड I hope किया जाएगा। तो ये जो आप लोगों के गेस हैं कि मैम क्या कुछ नए टॉपिक्स जोड़े जाएंगे या कुछ टॉपिक्स हटाए जाएंगे, तो देखो स्टूडेंट, जो बेसिक है वो नहीं हटेगा। माइक्रो इकोनॉमिक्स में आपको मार्केट पढ़ना होता है, कॉस्ट पढ़ना होता है, प्रोडक्शन पढ़ना होता है, कंजम्पशन पढ़ना होता है, तो वो तो पढ़ना ही है। अगर उसमें से कुछ टॉपिक्स को हटा भी देते हैं, कॉस्ट जैसे मैं बहुत सारे सिलेबस में देखती हूँ कॉस्ट नाम का चैप्टर लिखते ही नहीं है, कंजम्पशन, प्रोडक्शन और सीधे मार्केट। लेकिन आप बताओ, अगर आप कॉस्ट का चैप्टर नहीं पढ़ोगे, लागत का चैप्टर नहीं पढ़ोगे, तो क्या बिना उस चैप्टर के आप आगे बढ़ सकते हो? नहीं ना। तो जो भी चीज़ें हटाई भी जा रही हैं उनको भी पढ़ ज़रूर लेना। कम कम आ, ऐसा नहीं होना चाहिए कि हम कम पढ़ाई करें, ज़्यादा पढ़ लो तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, कम नहीं पढ़ना है ना। तो all the best to all of you student जिनके अभी एग्ज़ाम है। चलो आप लोग तो आराम से जो पुराना सिलेबस है उसको फॉलो करते हुए एग्ज़ाम दीजिए, और जो नया सिलेबस आ रहा है उसके लिए भी ज़्यादा परेशान होने की ज़रूरत नहीं है कि क्या हमें बहुत सारी चीज़ें इसमें इंक्लूड करनी पड़ेंगी, ऐसा नहीं है। जो भी सिलेबस है उसी को थोड़ा सा आगे पीछे किया जाएगा, और मेरे ख्याल से जो जिससे सवाल पूछे जाते हैं उनको सिलेबस में जोड़ने की कोशिश भी की जा रही है। तो let's see तीन दिसंबर को जो बैठक होती है उसमें क्या डिसीजंस लिए जाते हैं।
ठीक है, तो अभी आप लोग जो एग्ज़ाम दे रहे हो, all the best student. And, uh, इसके लिए मैंने टेस्ट सीरीज़ जारी किया है। आप, uh, UGC NET के लिए टेस्ट सीरीज़, uh, को, uh, मेरे ऐप Shipranomics से ले सकते हैं। और, uh, इसके साथ ही साथ, uh, जून अगला जो एग्जा-, एग्ज़ाम आने वाला है जून 2024, उसके लिए भी बैच मैंने स्टार्ट कर दी है। You can apply for that batch also. इसके लिए आपको मेरा ऐप डाउनलोड करना है Shipranomics, और मेरे ऐप से हज़ारों की संख्या में जुड़ने के लिए thank you so much. अ, अभी, अ, जब मैंने ऐप शुरू किया था तो बहुत ही धीरे-धीरे हम आगे बढ़ रहे थे, लेकिन अभी मेरे ऐप से बहुत सारे आप लोग छः सात हज़ार की संख्या में आ रहे हो, तो thank you so much for your confidence, for your trust on Shipranomics. Have a nice day, bye bye.